हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। परमानेंट vacancy आई है टीचर्स की, पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी के लिए एपीएस से ये शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। जो भी कैंडिडेट परमानेंट teacher vacancy के लिए वेट कर रहे हैं, तो चलिए देख लेते हैं vacancy कहाँ से आई है, किस सब्जेक्ट की vacancy है, कैसे अप्लाई करना है, सारी चीज़ें समझते हैं। सबसे पहले जो है आपको ऑफिशियल मेन वेबसाइट पर आना है। Army public school कानपुर से यह vacancy जारी की गई है। news में सबसे ऊपर 12 जैन 2024 नोटिफिकेशन जारी किया गया है मेन वेबसाइट पर। इसी पर क्लिक करेंगे जहां पर लिखा है anticipated vacancies for the session 2024-25। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो है name of vacancies, last date 31 Jan 2024। तो ज़्यादा समय नहीं है, 31 जनवरी 2024 last date रहने वाली है। तो यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में और टाइम्स ऑफ इंडिया में पब्लिश किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं, click here for advertisement and qualification for LSV। तो ये जो है परमानेंट vacancy का नोटिफिकेशन है, army public school Kanpur. PGT physics and chemistry की vacancy है। टीजीटी में science, mathematics, physic, physical health education, social science, English, Hindi, computer science and Sanskrit. Counsellor की vacancy है। प्राइमरी टीचर्स में ऑल सब्जेक्ट, सभी सब्जेक्ट की vacancy है। फिजिकल हेल्थ एजुकेशन की भी है प्राइमरी टीचर्स में, computer science, dance, music, art and craft and special educator की vacancy आई हुई है। काफ़ी कैंडिडेट पूछते रहते हैं कि अगर ड्राइंग, पेंटिंग की, आर्ट क्राफ्ट की vacancy आती है तो बताई जाए परमानेंट। तो ये बिल्कुल परमानेंट vacancy है। ग्रुप डी की vacancy है जहां पर, अ, डेली जो है, अ, सैलरी दी जाएगी। बाकी पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी में मंथली परमानेंट, अ, जो टीचर्स को वैक-, अ, दी जाती है सैलरी, आप सभी को पता है। बहुत सारे वीडियो Army public school के हर स्टेट में, हर जगह के जितने भी जो है जारी किए गए हैं वो सभी आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया गया है। तो ये कानपुर की vacancy है। ग्रुप डी में ड्राइवर, गार्डनर, सफाई वाला, electrician, ladies sweeper, mason, plumber, carpenter, messenger और एमटीएस की, ठीक है। Application form and requisite qualification detail can be obtained from school website apskanpur.com। Qualification वही है जैसा कि मैं हर बार जो है आप लोगों को बताती रहती हूँ कि पीजीटी के लिए जो है Army public school में जाने के लिए आप लोगों को पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड होना जरूरी है। टीजीटी के लिए ग्रेजुएशन प्लस बीएड प्लस आपका सीटेट paper 2 क्वालिफाई होना चाहिए। पीआरटी के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो ट्वेल्थ के साथ में बीटीसी D Led B S T C आपने जो भी किया है प्राइमरी लेवल का डिप्लोमा डिग्री और साथ में सी टेट paper वन आपका क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो है एक स्कोर कार्ड रहता है जो कि हर साल एक एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता है। जैसे केवीएस में जाने के लिए सी टेट क्वालिफाई होना ज़रूरी है, इसी तरीके से एपीएस में जो है सीएसबी स्कोर कार्ड जिसे बुलाते हैं, ऑनलाइन स्क्रीनिंग test होता है हर साल, जो कि एडब्ल्यूईएस के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। तो आपको जो है उसे क्वालिफाई करना होता है, आपके हाथ में स्कोर कार्ड होता है, उसके बाद जो है आप लोग यहाँ एपीएस में अप्लाई कर सकते हैं। अगर ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया है, जिनके पास स्कोर कार्ड नहीं है, वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इस साल इन्होंने थोड़ा सा नियम में परिवर्तन किया है कि जिनके पास जो है स्कोर कार्ड है तो वो भी अप्लाई करें, जिनके पास नहीं है तो इंटरव्यू बिल्कुल दे सकते हैं, सिलेक्शन भी हो सकता है। लेकिन जिनके पास स्कोर कार्ड नहीं है तो दो सालों के अंदर उन्हें इस एग्जाम को क्लियर कर लेना है। ये परमानेंट vacancy है। नेक्स्ट जो है एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को मेन वेबसाइट पर मिल जाएगा, जहां भी जो है एपीएस की vacancy निकल रही है आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म मेन वेबसाइट से ही जो है डाउनलोड करना होगा, फिल करना होगा। ऑफलाइन मोड में भेजना है, यानी कि आप लोगों को रजिस्टर पोस्ट करना है या फिर स्पीड पोस्ट करना है। डिमांड ड्राफ्ट जो है केवल और केवल किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो हर पोस्ट के लिए सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आपको स्कूल के नाम का बनवाना होगा। आप जो है एसबीआई में जाकर या पोस्ट ऑफिस में जाकर जो है बनवा सकते हैं। नेक्स्ट जो है यहाँ पर लिखा है address, the principal APS Kanpur near civil aerodrome Kanpur cantt two zero eight zero zero four, ये पिन कोड रहेगा, ये एड्रेस रहेगा जो कि आप एनवलप के ऊपर लिखेंगे। किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो for the post of PGT computer science या पीजीटी हिंदी या पीजीटी संस्कृत, जिसके लिए भी आप अप्लाई कर रहे हैं। ज़्यादा समय ना लगाएं क्योंकि 31 जनवरी 2024 जो है वो last date रहने वाली है, ठीक है। तो ये सभी जो है इंफॉर्मेशन आप लोगों को मेन वेबसाइट पर और भी जो है आप लोग जान सकते हैं। बाकी मैंने आपको बता दिया एग्जाम नहीं होगा, केवल इंटरव्यू के माध्यम से यहाँ पर सिलेक्शन रहने वाला है। सैलरी काफ़ी अच्छी जो है आपको यहाँ पर मिलने वाली है, ठीक है। केंद्रीय विद्यालय से ज़्यादा सैलरी जो है आप लोगों को यहाँ पर Army public school में दी जाएगी। जैसे केवीएस में जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पर जो vacancy आती है तो वहाँ पर पीजीटी के जो टीचर्स हैं 26,000 तक जो है सैलरी रहती है, बट एपीएस में आपकी जो सैलरी है 60,000 आपकी सैलरी पीजीटी के टीचर्स की रहेगी और ये रेगुलर बेस पर vacancy है, परमानेंट vacancy है।
तो और बाकी जो है आप लोग और भी जो है चेक कर सकते हैं, मेन वेबसाइट पर जाएंगे तो आप लोगों को डिटेल में और भी इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी। जो मेन चीज़ें हैं जानने के लिए कि अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आपको जो है क्या जानना ज़रूरी है, वो मैंने आप लोगों को बताया है वीडियो के माध्यम से। और भी जैसे ये vacancy आती है किसी भी स्टेट की, बिल्कुल आप लोगों को शिक्षक भर्ती से जुड़ी सभी जानकारी इस वीडियो में के माध्यम से चैनल पर हमेशा मिलती रहेगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.